हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में Latkan design banana सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें। तो यहाँ पर हमने दो फैब्रिक लिए, एक अस्तर वाला और एक मैन फैब्रिक। यहाँ पर देखिए लंबाई और चौड़ाई को इस तरीके से रखना है। तो लंबाई में हमें चार इंची लेना है और चौड़ाई में भी हमें चार इंची लेना है। तो देखिए सबसे पहले फैब्रिक को देख लेना है कि कौन सा हमारा पार्ट सीधा है और कौन सा उल्टा है। तो सबसे पहले सीधे वाले हिस्से को अंदर की साइड रखना है। उसके बाद दोनों फैब्रिकों को बराबर करके इस तरीके से सिलाई को पेस्ट करना है। अब इसके साइड चारों साइड अच्छे तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए सारे हिस्से में हमने सिलाई को अच्छे तरीके से पेस्ट कर लिया है। पेस्ट करने के बाद देखिए जो इसका नोक वाला हिस्सा है उसको इस तरीके से कट कर देना है। तो चारों नोक वाले हिस्से को कट कर देना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हमें ऐसे वाला फैब्रिक लेना है और यहाँ पर इस तरीके से सेंटर में एक कट लगाना है। कट लगाने के बाद देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे, यानी अंदर की साइड का जो हिस्सा है उसको बाहर की साइड करना है। तो फैब्रिक को हल्के हाथों से खींचते हुए इस तरीके से इसको सीधा कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए नोक वाली सहायता से आप इसके जो नोक वाला हिस्सा है उसको बराबर अच्छे तरीके से निकाल कर कंप्लीट कर ले। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे हिस्से में अच्छे तरीके से इसको निकाल लिया है। अब इस तरीके से करने के बाद देखिए यहाँ से हमें इसका सेंटर लुक लेना है और इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है। डबल फोल्ड करने के बाद देखिए यहाँ पर हम डोरी लेंगे। फ्रेंड्स आप चाहें तो रेडीमेड डोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इसी फैब्रिक का ही डोरी बनाया है। अब सेंटर लुक में रखने के बाद देखिए इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर देखिए आधा इंच जगह छोड़ेंगे वन साइड से और इस तरीके से तिरछे तिरछा हमें सिलाई को पेस्ट करना है। तो इस तरीके से सारे हिस्से में हम सिलाई को अच्छी तरीके से पेस्ट कर लेंगे। दूसरी साइड भी इसी तरीके से आधा इंची की जगह छोड़ना है और सिलाई को अच्छी तरीके से पेस्ट कर लेना है। आप सिलाई को पक्का करने के लिए डबल सिलाई को फिर पेस्ट कर सकते हैं।
अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स इसको सीधा करेंगे और इस तरीके से सेंटर से एक बार और फोल्ड करना है। फोल्ड करने के लिए देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमें जिस तरीके से हमने पहले सिलाई को पेस्ट किया था उसी तरीके से एक बार और करना है। तो यहाँ पर देखिए आधा इंच की जगह छोड़ना है इस तरीके से और तिरछी सिलाई को पेस्ट करना है। दोनों फैब्रिकों को बराबर करेंगे और इस तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए इस तरीके से सिलाई को पेस्ट करने के बाद इसे हमें सीधा कर देना है। तो देखिए इस तरीके से हमारा फाइनल जो latkan का है वो बनकर रेडी हो गया है। अब इसमें जो सेंटर में जो जॉइंट है उसको इस तरीके से अटैच करना है। तो फ्रेंड्स याद रखें हमने जो सामने वाला है उसको इसी तरीके से अटैच करना है। तो अच्छी तरीके से धागे से इसको पक्का कर लें दोनों साइड से। तो फ्रेंड्स दूसरा latkan भी सेम हमें इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेना है। फ्रेंड्स अगर आपको इसका और हैवी लुक करना है तो आप इसके नोक वाले हिस्से में मोती भी अटैच कर सकते हैं और इसको डबल भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक ही latkan बनाया है, वो भी सिंपल तरीके से बनाना बताया है। तो इसको देखिए अच्छी तरीके से अटैच हमने कर लिया है। अब धागे को कट कर देना है। तो देखिए इस तरीके से फाइनल एकदम बनकर latkan रेडी हो गया है। तो दूसरा latkan भी देखिए यहाँ पर सेम इसी तरीके से हमने बनाकर रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये आज का latkan का वीडियो कैसा लगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you.